A very good morning to you all. दोस्तों, एक बार पुनः आप सभी को नमस्कार। हम Satya Physical Education एक बार पुनः आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत करते हैं। सो, दोस्तों, जो हम आज आप लोगों के लिए टॉपिक लेके आए हैं वो लेके आए हैं Axis and Plane. दोस्तों, ये जो टॉपिक है ये sportsbiomechanics से आता है, पार्ट है उसका, और इसके अंदर बहुत सारे कई बार पेपर में, एग्जाम्स में डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। तो आज हम इस वीडियो के माध्यम से कोशिश करेंगे कि इस टॉपिक को हम कवर अप करें, साथ ही साथ जितने पॉसिबल क्वेश्चंस हो सकते हैं वो कवर अप करें, और पेपर में अगर इस टॉपिक से कोई भी क्वेश्चन आ जाए तो हम उसको सॉल्व करें, राइट। हमारा जो आज समझाने का जो मीडियम होगा वो दोनों लैंग्वेजेस का होगा, Hindi as well as English. तो दोस्तों चलते हैं अपनी वीडियो पे, और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल सब्सक्राइब करो, दोस्तों के बीच अपना शेयर करो, because these are the conceptual knowledge. MCQ सिर्फ करने से you will not be able to solve all the questions, but अगर आपके concepts are better you will be able to solve each and every question. So आज हम इसी कॉन्सेप्ट पे बात करेंगे और इस टॉपिक को हम कवर अप करके चलेंगे, सो that next time हम इसको रिवाइज करने की जरूरत पड़े, सिर्फ, सिर्फ revise, only five to seven minutes, that's all. So दोस्तों वीडियो को एंड तक देखना है, क्योंकि एंड में हम देखेंगे कि कौन कौन से चीजें आती हैं। अब दोस्तों इस टॉपिक को पढ़ने से पहले मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछना चाहूंगी जो अभी तक आपने अदर चीजों और अदर अगर किसी जगह पढ़ा हो तो वो आपने पढ़ा होगा कि ये वाला Axis है तो ये वाला प्लेन आ जाएगा, ये वाला है तो ये वाला। मैक्सिमम Physical Education स्टूडेंट्स को इस टॉपिक में बड़ी सारी परेशानियां आती है, और स्पेशली सौ में से अस्सी परसेंट बच्चे तो तभी गलत कर देते हैं जब कोई क्वेश्चन घुमा के पूछ लिया जाए। जैसे कि अगर कोई इंडिविजुअल फ्रंट रोल कर रहा है तो कौन सा Axis कौन सा प्लेन होगा, अगर कोई इंडिविजुअल स्पिन कर रहा है तो कौन सा Axis कौन सा प्लेन होगा, अगर कोई इंडिविजुअल कार्टव्हील कर रहा है तो कौन सा Axis कौन सा प्लेन होगा, अगर कोई इंडिविजुअल कर्लअप कर रहा है, कर्लअप या एल्बो, बाइसेप्स कर्ल कर रहा है तो कौन सा Axis कौन सा प्लेन होगा। अभी तक आपने जो पढ़ा है वो सिर्फ पढ़ा है कि ये वाला Axis ये वाला plane, but when it comes to our body movements तो हम उसमें कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं, और आज उसी कंफ्यूजन को हम इस वीडियो के माध्यम से कवर अप करेंगे। सो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखना है और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलते हैं दोस्तों अपने टॉपिक की ओर, that is Axis and Plane. So दोस्तों मैं आपको बता दूं कि Axis and Plane हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। इस यूनिवर्स में there are Millions of axis, millions of plane, thousands of axis, thousands of plane, हमें पता भी नहीं है। But in our course it is only fundamental axis and plane we study, fundamental axis, and there are three fundamental axis and three fundamental planes. ये फंडामेंटल है बहुत और बाकी सब डिराइव्ड है, राइट। तो उसी के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहली जो टर्म आती है that is Axis और साथ ही साथ प्लेन। इनके बारे में दूसरी जो खासियत है ये ज़्यादा फंडामेंटल है। दूसरी जो इनकी खास बात है ये हमेशा एक दूसरे के परपेंडिकुलर रहेंगे, हमेशा ध्यान रखिएगा ये एक दूसरे के परपेंडिकुलर रहेंगे, राइट। तो बात करते हैं Axis की। तो दोस्तों Axis होता क्या है? Axis है एक इमेजिनरी पॉइंट या लाइन, एक कोई इमेजिनरी पॉइंट है या कोई लाइन है, थ्रू द प्लेन पासिस और line passes through the plane, किसी प्लेन में से पास करती है, around which movements takes place, जिसके इर्द गिर्द मूवमेंट होता है, जिसके इर्द गिर्द मूवमेंट होता है। हमारी जो अर्थ है वो किसके इर्द गिर्द घूमती है? सन के। तो sun is what? Sun is axis, और हमारी उस Axis के अर्थ, हमारी वो अर्थ घूमे जा रही है, कवर अप किए जा रही है। तो सन is Axis, वो पॉइंट जिसके इर्द गिर्द कोई चीज घूम रही है, राइट। तो Axis होता है जिसके इर्द गिर्द कोई मूवमेंट, कोई मूवमेंट होता है। और basically there are three fundamental axis, that is sagittal axis, lateral axis and vertical axis, जिसको हम एक एक करके पढ़ेंगे। Next comes the plane. Plane is what? Plane is an imaginary surface. Surface मतलब कोई सतह है जो किसी भी शरीर को, that divides body into two parts, किसी भी चीज को दो भागों में विभाजित कर दे। जैसे कि ये कोई बॉक्स है, अगर इसमें कोई इमेजिनरी सरफेस, एक इमेजिनरी सरफेस आ जाए तो वो इस बॉडी को एक ऊपर वाले हिस्से में, एक नीचे वाले हिस्से में डिवाइड कर देगा। एक यही बॉक्स है, कोई एक सरफेस में डाल दो बीच में, तो एक बॉडी लेफ्ट में, एक बॉडी राइट में डिवाइड हो जाएगी। यस और नो? तो ऐसे ही प्लेन मतलब, प्लेन मतलब सतह है, वो जो कि किसी भी वस्तु को, शरीर को दो हिस्सों में विभाजित कर दे, राइट। तो वो है in which movements takes place, जिसमें कि मूवमेंट्स होते हैं। अब ऐसे ही हमारे तीन फंडामेंटल प्लेन है, जैसे फ्रंटल, सेजाइटल एंड हॉरिजॉन्टल। तब भी कोई Axis होता है तो प्लेन और ये Axis का मैंने बताया दोनों का परस्पर संबंध है और दोनों एक दूसरे का रिलेशन है। That is, अगर Axis होगा 90 तो प्लेन, Axis अगर है किसी भी एंगल पे तो प्लेन उसके 90 डिग्री, एक दूसरे में इनका जो रिलेशन है वो हमेशा 90 डिग्री का ही रहेगा ही रहेगा। Moving to our next thing, coming to our point, that is there are three things.
Right? There are three things called what? Sagittal axis, lateral axis and vertical axis. मैं आपको यहाँ पे Axis बना के दिखा रहे हैं, that is this is the plane हम जो बात करते हैं। ये एक होता है एक्स Axis, एक होता है वाई Axis, एक थर्ड भी जाता है अगर आपने थोड़ा सुना हो कभी तो जेड Axis. यस और नो? तो ये तीन Axis होते हैं। अब इनमें से कौन सा कौन सा है वो हम बात करेंगे, राइट? तो सबसे पहले आता है एक्स Axis. एक्स Axis मतलब कि लेटरल Axis, याद रखना लेटरल मतलब लेटा हुआ। तो लेटा हुआ जो Axis होगा वो क्या होगा? एक्स Axis. और याद करना हम काउंटिंग कैसे शुरू करते हैं, जीरो वन टू थ्री। तो ये Axis वो Axis है जो फ्रॉम लेफ्ट टू राइट जा रहा है या फिर राइट टू लेफ्ट आ रहा है और लेटा हुआ है। क्या कह रहा है? In this the line passes from left to right और from right to left, the possible movement is front to back. ये अभी करेंगे विद एग्जाम्पल। तो इतनी बात समझ में आ गई कि लेटरल Axis लेटा हुआ Axis होता है। ये आइदर लेफ्ट टू राइट कोई चीज जा रही है, कोई लाइन ऐसी है जो लेफ्ट टू राइट जा रही है और कोई लाइन ऐसी है जो राइट टू लेफ्ट आ रही है। दूसरा Axis आता है my dear friends, that is vertical axis. Vertical मतलब कि कोई चीज वर्टिकल है, and this is called, this is X axis, this is called Y axis. Y axis is perpendicular to the ground और to the horizontal plane. This is perpendicular, ऊपर से नीचे की ओर, top to bottom, that is called vertical axis, right? And the third comes, it is comes the sagittal axis. Sagittal is the third axis, which means that this is the line that passes from anterior to posterior. Anterior to posterior मतलब from front to back, right? जैसे कोई ये बॉडी है, यहां से कोई चीज आई और ये पीछे निकल गई, फ्रॉम फ्रंट टू बैक। जब भी कोई लाइन जाएगी फ्रॉम आगे से पीछे की ओर या पीछे से आगे की ओर, that axis will be sagittal axis, right? और जब भी कोई ऐसी लाइन जाएगी फ्रंट टू बैक तो हमेशा मूवमेंट साइडवर्ड ही पॉसिबल होगा, ठीक है? कैसा पॉसिबल होगा? साइडवर्ड पॉसिबल होगा, राइट? तो इतनी हम बात करते हैं, क्लियर? अब हम बात करते हैं इसके एंड में मैं आपको बताऊंगी जो हमने पढ़ा है अभी तक, that is sagittal. मतलब सैजिटल का देखो एग्जाम्पल है, मान लो किसी ने चाकू मार दिया तो चाकू कैसे मारेगा? फ्रॉम फ्रंट टू बैक, सीधे से ऐसे आएगा, तो फ्रंट टू बैक मतलब sagittal Axis, ठीक है। अच्छा, अब अगर मैं बात करूं लेटरल Axis की, तो कोई एक ऐसा एरो है जो मेरे लेफ्ट शोल्डर में से कोई लाइन है, कोई लेफ्ट शोल्डर में से राइट शोल्डर की ओर जा रही है, Right. Just assume the lateral axis is एक प्लेन, uh, सुई है जो मेरे लेफ्ट शोल्डर से राइट शोल्डर की ओर जा रही है, ठीक है, बीच में से होते हुए। तो मूवमेंट कैसा पॉसिबल होगा? आगे और पीछे, अपनी गर्दन का आगे और पीछे। Now third is vertical axis. जब भी कोई लाइन ऊपर से नीचे की ओर आ रही है, राइट, ऊपर से नीचे की ओर आ रही है, तो that will be called as the vertical axis. और sagittal Axis क्या है? सामने से पीछे की ओर, राइट। तो जब भी कोई इसने कोई चाकू मारा तो हमारा जो मूवमेंट होगा वो होगा, जैसे हम बोलते हैं या साइड टो टच या side knee touch. Side knee touch जब हम करते हैं तो हमारा मूवमेंट साइड वर्ड होता है। वो कब होगा? When axis will be from front, सामने से कोई Axis होगा। अभी ध्यान से करेंगे, एक एक आगे बहुत अच्छे लाइव एग्जाम्पल्स आप लोगों के लिए दिए गए हैं। Hope this is clear to you, ठीक है। ये Planes का है। अब देखते हैं, देखो ये यहाँ पे Axis ऑफ रोटेशन बताया हुआ है। This is called transverse axis. Transverse axis किसको बोला गया है? ट्रांसवर्स Axis बोला गया है which is going from left to right. ये देखो, ये अगर कोई Axis है जो ऐसे लेफ्ट टू राइट आ रहा है, इसको हम ट्रांसवर्स Axis भी बोल सकते हैं और हम क्या बोल सकते हैं? लेटरल Axis भी बोल सकते हैं, राइट। frontal Axis, या कई बार इसको एंटीरियर पोस्टीरियर भी कहते हैं, जो फ्रंट से पीछे की ओर जा रहा है, आगे से पीछे की ओर, इसका दूसरा नाम है sagittal Axis. एक ऊपर से नीचे की ओर आ रहा है, इसका क्या नाम है? लॉन्गिट्यूडनल, लॉन्गिट्यूडनल है, या मैं इसको कह दूँ वर्टिकल Axis. बहुत बच्चे कंफ्यूज होते हैं इस टॉपिक में। So this was much awaited topic जो बच्चों के रिक्वेस्ट से ही हम इसको वीडियो बना रहे हैं। So hope this is clear to you. और आपको पता भी लग गया होगा कि सैजाइटल का दूसरा नाम कई बार frontal Axis भी बोलते हैं ये लोग, ठीक है। और ये सारी चीजें हैं। अब बात करेंगे हम लोग Planes की। Planes क्या थे? जो किसी भी हिस्से को दो भागों में विभाजित कर दे, plane, right. There are three fundamental planes called frontal plane, sagittal plane and horizontal plane. तो frontal plane जो होता है, frontal plane का पहली बात दूसरा नाम बोलते हैं हम कोरोनल प्लेन। क्या बोलते हैं हम? कोरोनल प्लेन, frontal plane को बोलते हैं। और इस प्लेन में जो होता है ये X Y X Y X या एक्स वाई प्लेन होता है। This is the plane that divides the body into anterior and posterior half, आगे और पीछे की ओर। जैसे ये कोई बॉडी है, इसको कट कर दिया तो एक इसका हिस्सा आगे गिर जाएगा और एक हिस्सा पीछे गिर जाएगा, ऊपर से फ्रंट। तो frontal plane मतलब जो फ्रंट से कट कर दे, फ्रंटल, ठीक है, जो बॉडी को अगले और पिछले हिस्से में डिवाइड कर दे, ठीक है। Next comes the sagittal plane. This divides the body into left and right half. Left और राइट हाफ में ये डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। तो लेफ्ट और राइट हाफ मतलब कि ये कोई बॉडी है, इसको डिवाइड कर दिया, एक हिस्सा लेफ्ट में रह गया, this is left and this is right. तो एक ऐसा प्लेन है क्या जो कि किसी भी एरिया को लेफ्ट और राइट में डिवाइड कर देता है। The third is a horizontal plane. अब ये हॉरिजॉन्टल प्लेन है। हॉरिजॉन्टल प्लेन क्या है? किसी भी बॉडी को upper half and lower half में जो डिवाइड कर दे, that plane is known as horizontal plane, right. अब इतना तो आप सभी ने पढ़ा ही होगा। जैसे कि ये देखो, this is sagittal plane, या मैं कहूँ सबसे पहले frontal plane. Frontal plane में देखो कहाँ से कट किया हुआ है, बॉडी आगे और बॉडी पीछे। Next comes a horizontal plane जिसने बॉडी को बीच से डिवाइड कर दिया। Sagittal plane is this is left and this is right, yes और नो। अभी मुझे तुम्हें अगर ये प्लेन भी समझ में आ गए हो ना, सैजाइटल Axis अगर मैं बात करूं, अगर आपको याद हो तो क्या था, आगे से पीछे की ओर चक्कू मारना था। अब चलो कोई बात नहीं, छोड़ो, हमें बस इतना ही बताना चाहिए sagittal plane is. अब देखो हम आंसर कैसे सॉल्व करते हैं इसमें। Let us assume कोई इंडिविजुअल कार्ट व्हील कर रहा है, क्या कर रहा है? Cart wheel. आपने ये तीनों समझ लिए, sagittal axis, horizontal plane, frontal plane, sagittal plane, vertical axis, जो भी है। अभी चलो देखते हैं हम लोग एक इंडिविजुअल क्या कर रहा है। ये मैंने एक इंडिविजुअल बनाया and this individual is doing cart wheel. इसका मूवमेंट कैसा हो रहा है? इसका मूवमेंट हो रहा है राइट। कैसा हो रहा है? राइट, राइट साइड हो रहा है, फिर दोबारा राइट साइड हो रहा है। यस और नो? तो जब भी ऐसी चीजें होंगी, जब भी ऐसी चीजें होंगी तो क्या आएगा कि ये बॉडी को दो हिस्सों में डिवाइड कर रखा है। अगर मैं कोई लाइन है, मैं कैसे लेके आऊं लाइन की इस पे परपेंडिकुलर रहे, आप मुझे बताओगे। ऐसे आएगी तो पैरेलल आ गई, ऐसे आ गई तो भी पैरेलल आ गई। अगर ये मूवमेंट तभी पॉसिबल है जब कोई लाइन कैसे जाए भाई, ये जाए, जब कोई भी प्लेन इस पे परपेंडिकुलर ये माना जाएगा, इस पे परपेंडिकुलर ये माना जाएगा, इस पे परपेंडिकुलर ये माना जाएगा। अगर आपको इतना समझ आ जाता है, जैसे कि this was the which plane, this was sagittal plane, और sagittal plane है, sagittal plane है तो sagittal plane में हमेशा क्या आ रहा है, left to right lateral axis, right. हुई बात समझ में आई? ये है वर्टिकल Axis, ऊपर से नीचे की ओर ये सीधा आ रहा है कोई भी इंडिविजुअल। अब ये होगा वर्टिकल Axis, ये बॉडी जो है फ्रंट टू जा रही है। अब हमने क्या बोला था, कार्ट व्हील, तो बॉडी कैसे ट्विस्ट करेगी, ऐसे ट्विस्ट करेगी। ऐसे मूवमेंट करने के लिए कोई Axis सामने से जाना चाहिए, और जब सामने से जाएगा कोई भी axis, that will be sagittal axis. मैंने, मैं आपको बता दूँ क्या होगा, sagittal axis, sagittal axis and this will be the frontal plane. अभी आपको आगे समझा देते हैं, होप ये 90 डिग्री वाला एंगल इसमें समझ में आ गया होगा। अभी इसको हम कवर अप करेंगे। frontal plane का दूसरा नाम होता है कोरोनल प्लेन, और ये होता है sagittal Axis, ठीक है। ये दोनों आपस में रिलेशन है। अब ये ए बी और ए डी क्या लिखा हुआ है, इन शॉर्ट जो लेटेस्ट थिंग है, अगर की बॉडी में एबडक्शन और एडक्शन हो रहा है, अगर बॉडी में एबडक्शन एंड एडक्शन हो रहा है तो वहां पे क्या रेस्पॉन्सिबल होगा, frontal plane and coronal, frontal plane या कोरोनल प्लेन और sagittal Axis. हमेशा ध्यान रखना। फॉर एग्जाम्पल मेरा जो हाथ है वो अभी थाइज के पास है, लेकिन वो थाइज से परपेंड सीधा जा रहा है साइडवेज, तो जब भी ऐसे मूवमेंट होंगे एबडक्शन एडक्शन, तो उसमें हमेशा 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 sagittal Axis होगा और frontal plane होगा। इसीलिए एक इंडिविजुअल कार्टव्हील करते वक्त ऐसे जा रहा है, ठीक है, ये हाथ को ऐसे रखेगा दूर, उसके बाद जाएगा और करेगा। तो जब भी ऐसा मूवमेंट होगा इसका मतलब कोई सामने से इसके पार जा रहा है और कोई चीज, आपको अगर sagittal Axis आपने पढ़ा हो तो था कि फ्रॉम एंटीरियर टू पोस्टीरियर और मूवमेंट टेक साइडवर्ड, साइड में मूवमेंट्स होंगे सारे। और जब भी साइड में जाती है चीज, साइड में जाती है या तो क्लोज आती है या दूर जाती है, जब भी साइडवर्ड वर्ड आएगा तब हमेशा एबडक्शन एंड एडक्शन होगा। The second thing comes next is horizontal plane. Horizontal को कई बार ट्रांसवर्स भी कहा जाता है। हॉरिजॉन्टल मतलब ये हॉरिजॉन्टल है और ट्रांस वर्टिकल मतलब ये वर्टिकल है। हमेशा ध्यान रखना इसके जो भी एग्जाम्पल्स आएंगे that will be spin. मैं अपनी ही बॉडी, ये मेरी बॉडी है, एक ही पॉइंट पे स्पिन कर रही हूँ, रोटेट कर रही हूँ, तो Axis परपेंडिकुलर कौन सा होगा? Vertical axis and horizontal plane. ठीक है, आप अपना हेड शेक कर रहे हो, हेड नो कर रहे हो, हेड शेकिंग में नो कर रहे हो, ठीक है, तब भी कौन सा होगा? तब भी कौन होगा? क्योंकि यही होगा, vertical axis and this plane. Ice skaters होते हैं तो जब भी रोटेशन जैसी बातें होती हैं तो रोटेशन वाली बातें हमेशा किसमें होंगी? Vertical axis and horizontal plane. अभी आगे आपसे एग्जाम्पल्स भी दिखाएँगे। नेक्स्ट आता है <coughs> सॉरी, नेक्स्ट आता है the third and the last one, that is sagittal plane. अगर मैं आपको बता दूँ sagittal plane हमारी स्क्रीन में था जो बॉडी को एंटीरियर एंड पोस्टीरियर में बांट देता है, राइट, एंटीरियर और पोस्टीरियर में बांट देता है, और इसका हमेशा लेटरल Axis या ट्रांसवर्स Axis, या मैं कहूँ लेटा हुआ Axis के हमेशा sagittal plane परपेंडिकुलर होगा, और इसके अंदर जो भी मूवमेंट्स होंगे that will always be flexion and extension. तो आप किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करते वक्त या तो उसके मूवमेंट्स का पता लगा लो या फिर किसी एक को पकड़ लो, and next answer will be in front of you and there will be 0.01% chances कि आप इस क्वेश्चन को रॉन्ग करेंगे। जैसे कि अभी देखते हैं, ये एक आपके डायग्राम दिखाया है यहाँ पे। मैंने पढ़ा कि जब भी मूवमेंट, जब भी फ्रॉम लेफ्ट टू राइट कोई Axis प्लेन जा रहा है, जब भी कोई लेफ्ट टू राइट जा रहा है, तो उस लेफ्ट टू राइट को हम क्या कहेंगे? लेफ्ट से राइट की ओर, ट्रांसवर्स या लेटरल लेटा हुआ। और जब भी कोई चीज लेटी हुई है, जब भी कोई चीज लेटी हुई है तो जो मूवमेंट जो है, जो मूवमेंट है कैसा परपेंड जो है प्लेन कैसा रहेगा? Sagittal plane. देखो प्लेन था जो बॉडी को डिवाइड कर दे, कंफ्यूज मत होना सैजाइटल में और फ्रंटल में। फ्रंटल मतलब जो बॉडी को फ्रंट और बैक में बांट दे, सैजाइटल मतलब जो लेफ्ट और राइट में बांट दे। और जब भी कोई चीज लेफ्ट राइट होगी तो उस पर परपेंडिकुलर जो रहेगा वो हमेशा लेटरल Axis होगा और प्लेन होगा सैजाइटल। देखो ध्यान से दिखाया है। अब इसमें इसीलिए ये जो बॉडी मूवमेंट है, ये बॉडी मूवमेंट कैसे करेंगी, जैसे अभी देखो this is called, मैंने अभी जो है आपको एग्जाम्पल दिया, इसमें नहीं, ये देखो sagittal plane, ये देखो, ये देखो ये कैसे मूवमेंट हो रहा है। अगर इसकी एल्बो में से कोई एंगल जा रहा है तभी ये मूवमेंट इस वे में कर पा रही है। एंड ये वाला जो Axis है, या ये शोल्डर को या फ्रंट बैक मूव करे, फ्रंट बेंड करे, फ्रंट बेंड करे, ये बॉडी कैसे करेगी? यही करेगी फ्रंट बेंड। तो ये जो मूवमेंट कर रही है फ्लेक्शन एक्सटेंशन, जब भी कभी होगा फ्लेक्शन, ये जो बॉडी है ये जो मूवमेंट करेगी वो इस तरीके से करेगी। तो जब भी कभी फ्लेक्शन एक्सटेंशन होगा तब हमेशा sagittal plane frontal axis. तब भी कभी ऐसे साइडवर्ड मूवमेंट्स होंगे, कभी भी साइडवर्ड मूवमेंट्स हो, कार्ट व्हील हो गया, जंपिंग जैक्स हो गया, मैं यहाँ लिख देते कार्ट व्हील, जंपिंग जैक्स, ठीक है। जब भी एबडक्शन एंड एडक्शन होगा तब हमेशा क्या होगा, और ये मूवमेंट कब हो पा रहा है? जब कोई चीज आगे से इसके यहाँ पे और यहाँ से पीछे की ओर जा रही है तब ये मूवमेंट कर पा रही है। तो Axis को पकड़ लो, अपने आप आंसर पता लग जाएगा। और जब कोई ऐसी है तो प्लेन कैसा होगा, कोई फ्रंट में होगा जब ही तो 90 डिग्री बनेगा। ये जो मूवमेंट इसका बाइसेप्स कर्ल कर रही है ये, ये जो लेडी, अब इसका कोई लेटरल Axis है और लेटरल Axis किसके परपेंडिकुलर होगा, बस पता लग गया, sagittal plane के परपेंडिकुलर होगा। ये जंपिंग जैक्स, अच्छा ये जैसे है फॉरवर्ड लंजिंग, फॉरवर्ड लंजिंग, और फॉरवर्ड लंजिंग कैसे कर पा रही है, इसके यहाँ पे कोई लाइन गई हुई है जिससे ये आगे रख रही है, इसके नी में भी ऐसे गई हुई है। जब भी कोई लेफ्ट टू राइट होगी तो लेफ्ट टू राइट में हमेशा क्या होगा, लेफ्ट टू राइट में क्या होगा, लेटरल Axis होगा। लेटरल Axis मैंने पकड़ लिया, इतना मेरे को पता लग गया श्योर शो श्योर कि लेटरल Axis है। और लेटरल Axis के कौन सा है, अगर कोई ऐ-, ऐसा Axis है तो उसके कैसा प्लेन होगा, ऐसा। और ये वाला कौन सा प्लेन है, this is called sagittal plane which divides the body into right and left. Jumping jacks है, कैसे जा रही है जंपिंग जैक्स में, jumping jacks is another example. Jumping jacks में देखो ध्यान से, जंपिंग जैक्स में she is doing कोई मूवमेंट इस प्लेन में हो रही है, साइडवर्ड, एबडक्शन एंड एडक्शन। ध्यान से देखो, एबडक्शन एंड एडक्शन। तो जब भी एबडक्शन एंड एडक्शन होगा there will be sagittal axis and क्या होगा, अभी हमने पढ़ा था sagittal Axis, sagittal Axis सामने से कोई लाइन है, इमेजिनरी लाइन, ठीक है, और frontal plane, frontal plane मतलब कि जो इसकी बॉडी को इस तरीके से डिवाइड। तो जब भी एबडक्शन एडक्शन लेग्स के बीच में हो रहा है तो sagittal axis and this will be called as frontal plane.
तो ये फ्लेक्शन, एक्सटेंशन, एबडक्शन, एडक्शन से आप पता लगा सकते हो, ठीक है। Hence it can be concluded that this is the main and most important, any abduction or adduction movements will occur in frontal coronal plane in sagittal axis. For example, jumping jacks, cartwheel, lateral torso, flexion, ये जो भी हैं। Movements like rotation, spinning, shaking head will occur in horizontal plane and lateral axis. Spin हो रहे हैं एक जगह पे, तो जब भी कोई इंडिविजुअल आपने देखा है, जब भी कोई स्पिन होता है तो तेज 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 ऐसे ही होता है, right. And the last is flexion and extension movements will occur in, flexion and extension हमेशा होंगी sagittal plane and vertical या transverse axis. For example forward lunges, flexion, extension of elbow, ठीक है। अब मैं आपसे क्वेश्चन पूछती हूँ, आप मेरे को इसका कमेंट सेक्शन में आंसर करके बताइएगा कि forward bending, forward bending is an example of, forward bending is an example of, is an example of, या इसके अंदर फॉरवर्ड बेंडिंग में कौन सा किसके एग्जाम्पल है, या इसके अंदर कौन सा Axis एंड कौन सा प्लेन होगा, ये आपने मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है, ठीक है। Forward bending, backward bending I can say, ठीक है, and, uh, hand rotation, trunk twist, hand rotation में कौन सा Axis कौन सा प्लेन है, हैंड रोटेशन, ठीक है। तो इस तरीके के आंसर्स आप अब अपने आप ही पता लगा सकते हैं कि कौन सा Axis अगर सामने से आ रहा है तो प्लेन उसके परपेंडिकुलर होगा, टोटली परपेंडिकुलर 90 डिग्री। एंड मुझे अगर Axis का पता लग गया सामने से आ रहा है तो मेरा मूवमेंट कैसी मूव करेगा, that will be more than enough. और ये सब चीज़ें आपके क्वेश्चन को 90 डिग्री, आ, बना देती हैं कि आपका आंसर सही ही होगा। सो, दोस्तों I hope ये टॉपिक आपका क्लियर हुआ हो, और, अ, इसी टॉपिक के साथ आज का जो हमारा थॉट है that time isn't the main thing, isn't it, it isn't the main thing, it's the only thing. So choose wisely, do not waste time on direct studying MCQs. Try to clear your concepts, no matter from wherever you are clearing, but try to clear your concept, because today's paper is not only based on MCQ, it is totally based on concepts. And if you want to get success in that exam or any exam, you need to try or you need to clear your concepts. So दोस्तों, concepts ये जो हैं, and concepts will make you will make you to get success in any exam. सिर्फ एक कॉन्सेप्ट ही ऐसी चीज़ है जिसको दो बार रिवाइज किया एंड तीसरी बार वो आपके दिमाग में है, उसको याद करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, राइट? तो try to focus on that thing, do not waste your time, and we wish you all the best and good luck for the upcoming all type of UP LT grade exams and, uh, this exams, uh, Rajasthan exams और DSSSB vacancy comes, KVS is pretending to give vacancies. तो तैयारी शुरू कर दो दोस्तों, एक बार ही तैयारी करनी है and you will get success at the end. Thank you, have a good day, take care of your good health. Thank you again.